चाहे जितनी भी पुक्ता तैयारी हो लेकिन जब भी परिक्षा का नाम आता है तो पसीने छूटने लग जाते हैं समय परिक्षाओं का चल रहा है और गुडीन विंग इंडिया में हम बात करेंगे टिप्स फोर एकॉनोमिक्स की हमारे साथ स्टूडिय में मौझूद है अब है श्रिवास्तव जी नमस्कार बहुत वस्वागत अबहट जी सबसे पहले जो सवाल आता है कि एकॉनोमिक्स से जोड़ा हुआ कि चुकि अभी समय कम है नजदी की एक्जामिनेशन है इंपॉर्टन टॉपिक्स क्या-क्या है जिससे विद्यारतियों को उनी विश्व पर फोकस करना चाहिए देखे एकॉनोमिक्स के बेसिकली क्लास 12 में दो ब्रांचेश है माइक्रो है और दूसरा माइक्रो माइक्रो एक्नामिक्स में अगर उसके स्लेबस को ध्यान से देखा जाए तो माइक्रो एक्नामिक्स में तीन लाज आते हैं और तीन एक्किलिब्रियम्स लाओ डिमांड लाओ सप्लाई और लाओ वेरिबल प्रोपोर्शन्स तीन एक्किलिब्रियम्स में कंजीमर्स एक्कि अब हम बात करें यूनिट वाइज यूनिट वन में टीन सेंट्रल प्रॉब्लम है वाट प्रोडूस और हो फॉर व्म टु प्रॉडूस कई सालों से आप अगर क्वेपर को देखते हैं तो हर साल कोई ने कोई एक प्रॉब्लम आता रहता है या वट तु आ सकता है या हौ सब्सक्राइब。 चाहे वह परसेंटेज में जड़ से आया या उसी तरह दिमांड में देखा जाए तो डिमांड का एक्सपांशन कॉंट्रेक्शन और शिफ्टि इंडिमांड का डिफेंस आता है हमेशा चाहे वो increase in quantity demand और increase in demand का difference हो या increase in decrease in quantity demand या decrease in demand का difference हो Unit 3 की बात करें जहां producer behavior and supply तो Unit 3 का जो main important topic है producer equilibrium और Unit 3 में law of variable proportion is again very very important इसके अलावे Unit 3 में तीन terms है total, average और marginal total revenue, average revenue, marginal revenue, total cost, average cost and marginal cost, total production, average production and marginal production तो question setter हमेशा average और marginal का कोई न कोई एक relation जरूर पूशता है तिसलिए बच्चों को मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपको average और marginal का concept clear है तो अगर आप production जानते हो तो उसे cost भी लिख सकते हो, cost जानते हो तो revenue भी लिख सकते हो अब रही बात Unit 4 की, Unit 4 में हम market equilibrium पढ़ता है market equilibrium में different forms of market perfect compression, monopoly, monopolistic compression और oligopoly जो latest market है वो oligopoly तो oligopoly का feature आना बहुत ही important है और features के अलावे उसमें question होता है कि आप एक कोई एक कोई particular feature दिया जाता है और उस feature का वो significance पूछता है तो बच्चों को significance बहुत अच्छी तरह से आनी चाहिए यानि लिखते वक्त आप ऐसा ना कि कुछ भी लिखतो significance यानि उस features का क्या important है मतलब उस features का उस market में क्या important है market equilibrium से दो effect बनता है एक market equilibrium की जब हम बात करते हैं तो market की दो elements होता है दो agents होता है एक buyer होता है और एक seller होता है और जब यह दोनों balanced होते हैं तो market equilibrium में होता है तो competition दो sides होता है या तो buyer side से होता है या seller side से होता है जब buyer side से होता है तो access demand होता है और जब seller side से होता है तो access supply होता है तो buyer side से chain effect या तो access demand का chain effect आता है या फिर access supply का chain effect आता है अब बात आती है इसके limitation की तो market fail कहा हो जाता है जी यह तो बात रही कि महत्पूर्ण topics क्या क्या है बात है कि अब समय कम हो तो तैयारी कैसे करें नी उससे पहले मैं थोड़ी सी जी तुम मैंने micro की बात बताई थी और macro में देखा जाए तो national income accountings में GDP का limitation, budget में budget का objectives, RBI में RBI का function and commercial bank में एक ही function है that is called credit creation of commercial bank तो question setter के पास कोई खास option नहीं होता है इसलिए credit creation आता ही आता है और ज्यादा पूछी लेता है और balance of payment में foreign exchange और balance of payment में flexible और managed floating exchange rate और balance of payment में autonomous और accommodating transaction ये कुछ ऐसे questions है जो 100% शोपर नहीं हो सकता है अगर बच्चे सारे questions पे concentrate करें तो उनको बहुत benefit होगा अब आपका जो दूसरा प्रस्न है तैयारी कैसे करें तैयारी कैसे की जाया हमारे पास जो तैयारी के लिए सबसे बढ़ी बात यह कि बच्चों के अंदर एक positive approach होनी चाहिए और फूल आत्मिश्वास के साथ तैयारी करें जितने भी conceptual topics है उसको लिख कर समझ कर और कोशिस करें कि उससे घर में लिख कर प्रैक्टिस करें उससे related क्या technical question बनता है देखिए अगर हम question pattern की बात करें तो CBAC का question knowledge understanding application and hots इन चार पहलू को touch करता है तो अगर questions understanding based है application based है या value based है hot question high order thinking skill है तो question जितना ज्यादा आप लिख कर प्रैक्टिस करेंगे उतना आपके लिए comfortable होगा examination में लिखना वरना आप घर से अगर सिफ ट्रैम करके जाते हैं लिखते वक्त एक्स्प्रेस करते वक्त कोई ना कोई तक्डिकी गलतियां हो जाती है और उस गलती के कारण students को अपना marks खोना पड़ता है जी बहुत महत्मन बात का ही marks लिखने की मिलते हैं पढ़ने की नहीं अक्सर बच्चे कहते हैं कि विद्यारती कहते हैं मैंने पढ़ाई बहुत की लेकिन marks नहीं आए जो खास और से question attempt करने में question paper attempt करने में क्या साबधानी रखनी चाहिए question paper attempt करते वक्त आपको जैसे पता है कि paper में 15 मिनट रीडिंग टाइम्स दिया जाता है बच्चों को तो बच्चों को मैं यह सला देना चाहूंगा कि उस 15 मिनट को बरबाब ना करें उस 15 मिनट में आप हर एक question को पढ़े सोचे और समझे और उसी सबहें आप अपना strategy बना ले कि आप attempt कैसे करोगे paper कई ऐसे students हैं जिनका writing skills slow होता है तो लास से सुरू करते हैं कई ऐसे students हैं वो confused हो जाते हैं question पढ़कर तो question पढ़कर आपको confused होने की कोई ज़रूत नहीं है question को आप systematically पढ़िए उसके बाद आप यह देखिए कि कौन सा questions कि क्या requirement है questions short term short questions है long questions है mathematical questions है graph based questions है उस समय आपको strategy बनाना है उसके बाद जब आप paper attempt करते हो तो economics में दो set होता है part A और part B part A micro economics होता है और part B macro economics होता है तो generally students कई बार ऐसा लिखते है कि micron economics का पर बीच में a macro का डाल दिया फिर micro का लिखा फिर दो macro का डाल दिया फिर कुछ space चोड़ दिया ऐसे गलतिया ना करे कि इससे क्या होता है कि चेकिंग में परिशानिया होती है फिर marks में भी परिशानिया होती है दूसी बात यह है कि जब हम question लिखते हो तो समय मैं numbering सही करूं। कई बार students उस समय examination pressure होता है और गलती से वो question number 5 लिखते हैं और 6 लिखते हैं दिखने में बात किती छोटी सी लगती है लेकिन examination के fear में या उस pressure में या जल्दबाजी में वो गलती अक्सर होई जाती है question number clearly लिखे एक question से दूसरे question के बीच में gap रखे ज्यान दे जिस question paper में आपको graph नहीं पूछा गया है उसमें जबरदस्ती graph ना डाले कि क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि theoretical part तो आपका सही होता है लेकिन graphical part आपका गलत हो गया चुकि आप graph पे confident नहीं थे आपने graph बना दिया उसके कारण answer का image थोड़ा सा खराब हो जाता है तो बच्चों से मेरा request यह है कि आप यह देखो कि question paper इस particular question की requirement क्या है वो क्या पूछ रहा है अगर वो आप से सिर्फ तीन objective पूछ तरजी जो 15 वो question पूछना क्या चाहता है कई बार ऐसा होता है एक कोई question होता है what is and what is its significance question का marks चार है तो what is one marks and significance three marks students what is को 10 लाइन में लिखते हैं और significance दो लाइन में लिखते हैं तो exact marks नहीं ले पारते हैं आखरी सवाल हम लेंगे numerical portion है mathematical portion है उससे सभी लोग ड़ते हैं और जिसमें की एक बार में कम लिख करके भी पूरे marks मिल सकते हैं वो इस मौके को चुक जाते हैं इसको कैसे handle करना चाहिए देखे सबसे पहले तो मैं बच्चों को बोलूँगा कि numerical से घबडाने ही कोई ज़रूत नहीं है इसमें कोई बहुत बड़ा calculus का formula नहीं होता है 12th class के जितने भी numericals हैं economics के जो भी numericals हैं सिर्फ formula based है और number का posting से ही होना चाहिए कोई भी question है अगर जो numerical question है उस numerical question का सबसे पहले आपको ये देखना है कि उसमें कौन सा formula लएगा अगर elasticity of demand का percentage method है तो आपको percentage method का ही formula लिखना है expenditure method का नहीं लिखना है तो formula जरूर लिखे क्योंकि formula का भी marks होता है अगर चार्ड नंबर का question है तो कई बार एक नंबर या दो नंबर तो formula का होता ही होता है तो formula का दो नंबर मिल गया फिर question का marks posting सही करे अगर आप delta qd by delta p into p by qd लिखते हो तो delta qd की जगा पर delta qd की value डाले वरना कई बार होता है कि marks नंबर की posting गलत होने के कारण answer गलत आजाता है formula तो आपका सही होता है लेकिन number सा आपने marks posting सही नहीं की इसलिए आपका result गलत आता है और जब result गलत आता है तो आपके marks कर जाते है step wise solve करें step marking आपको marks दिलवा पाएगी और समय की कुछ कमी है हमारे पास में आपको धन्यवाद देते हुए और दर्शकों को हम best wishes देते हैं कि अपना best examination में करें और निश्य तरपर आपको बहतिने marks मिलेंगे